चलिए बड़े के खबरों में आगे बात अब राजस्तान की करते हैं राजस्तान के स्कूलों में आज से सुर्य नमस्कार और राजस्तान की स्कूल आज से वर्ल डिकॉन बनाने की तयानी पर है सुर्य सब्तमी पर सभी स्कूलों में कराया जा रहा सुर्य नमस्कार जबिया तेयलुमा ने बच्चों को स्कूल ना भेजने के अपील की है बड़ी ख़बर आपको बता रहे सुर्य सब्तमी पर सभी स्कूलों में सुर्य नमस्कार और रसूर नमसकार को लेका धार्मिक स्वतंजता की बात करते हुए अतराज जताने वाले मुस्तिम समाज की मांग की उलट प्रदेश भर में सिक्षा विभा का भब आयोजन जो है वो शुरू होने जा रहा है खबर पर अधिक अपडेट के साथ समबाद आता विनोध हमारे साथ जुड़ गए हैं विनोध तेके काफी जादा विरोध देखनी को मिरा सूर नमसकार की जब सी बात साबने आई कोड तक ये मामला पहुंच गया सबसे पहले बताए क्या अपडेट है और कैसी तस्वीर है जब राजस्तान के तमाम सरकारी और गैर सरकारी स्कुलों में एक साथ सामुहिक सूर नमसकार का अभ्यास करवाए जाएगा बेरारम ये भी बता दें कि राजस्तान मुस्लिम फोरस ने ये कहा था फोरम ने साब तोर पे कहा था कि किसी भी समुधाय विशेश या जाती विशेश पर इस तरह की चीप थोपी नहीं जा सकती है इसे वेकल्पिक किया जाए चाहे चातर करें चाहे शिक्षक करें ना करें इसे वेकल्पिक किया जाए लेकिन देखिए शिक्षा मंतरी मदन दिलावर ने भी कल एक बड़े कारिक्रम में अपना बयान दिया और उन्होंने कहा कि जिन लोगों को सूरे नमसकार से आपती है या जिनकी भावनाय आहत होती हैं वो एक काल कोटरी में छुप जाएं और ऐसी कोटरी में छुप जाएं जहां सूरे की किर्णे नहीं पड़े लेकिन सभी स्कूलों में राजस्तान के तमाम सरकारी वे गैर सरकारी स्कूलों में मैं सूरे नमस्कार करवा कर रहूंगा और जातार यह मांग कर रहे हैं इसे वैकल्पिक किया जाए इसका विरोध हो रहा है इसे वापस लेने की मांग की जा रही है लेकिन मैं आपको बता दू देखिए सुबह उठकर नहादोकर सूरे नमस्कार करना वैसे भी स्वास के लिए लाबदायक है और इसी आशा उमीद को बिल्कुल देखिए ये कहीं ने कहीं पॉजिटिव पहल की जारी लेकिन विरोध के सुर्भी काफी तेसी से उड़ते वे नजरा रहे स्कूलों में सुर्य नमस्कार के खलाब देखिए मुस्लिम संगटन ने मूट्चा कोल दिया है और सिक्षा मंत्री का भी बयान इसमें स आपका है कि सुर्य सब्तमी को जोरो शोरो से बनाया चाक और इसकी तैयारी कि अप साथ स्कूलों में पूरी तरह से कर ली गई है कि जिस तरीके से मुस्लिम संगटन विरोत कर रहे हैं तो आज पहले दिन अभ्यास में मुस्लिम चात्र चात्राओं की संक्या कितनी कम रहती है सरकारी गैर सरकारी स्कूलों में यह भी बात सामने आ रहे हैं कि तमाम बच्चे जो हैं हिंदू नहीं हैं या मुस्लिम हैं वो चुटी ले सके हैं तमाम जानकारियों के लिए विनोद बहुत बहुत शुक्रया